जहें दोस्तों और एक बार फिर से सबत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल पर और आज का ये वीडियो होने वाला है ग्रैंड फिंसर्व नाम की लोन एप्लिकेशन के उपर इस लोन एप्लिकेशन का जो काला सच है वो आजके इस वीडियो में आप λोगों के सामने में लाने वाला हूँ और साथ ही में जितने वी यूजर्स है इस अप्लिकेशन के उनको बहुत बड़ी वार्निंग या चेतावनी में देने वाला हूँ नई तो वो बहुत ही बड़े गड़े में या ददल में या स्कैम में फस सकते हैं और लाखों रुपे का लॉस्ट कर सकते हैं इन सभी बातों के बोलने के पीछे मेरा क्या मकसद है वो मैं आपको बताऊंगा इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप अपने आपके चैनल लोन हेल्प इंडिया को सब्सक्राइब करके बेल एकन को प्रेस कर दिए तो हम लोग बात करेंगे यहाँ पर इस तौपिक के उपर में कि अगर आपने ग्रैंड फिन सर्व नाम की अप्लिकेशन डाउनलोड की है वो भी इंस्टागराम या फेस्बुक पर एड देखकर तो यह आपसे बहुत ही बड़ी भूल हुई है यह बहुत ही बड़ी चुक हुई है क्यूंकि यह अप्लिकेशन निकली 100% फर्जी और इंस्टेंट लोन एप जो की एक पुरी तरीके से चाइना बेस्ट लोन एप्लिकेशन है अब यहां पर अगर आप डाउनलोड कर चुके हैं तो आपको ज़्यादा घबराना डरना नहीं है क्यूंकि अब आप आ गहे हैं लोन हेल्प इंडिया में तो यहां पर इसका क्या सोलीशन है यह इसके बाड़े में भी डिसक्स करें हैं अब यहां पर होगा क्या कि वहां से गलत अप्लिकेशन के और अपने का ne आपने उनको प्रवाइड कर दिया अब यहां पर होगा क्या कि वह आपके कॉंटेक्ट का यूज करेंगी और जब आपने साइनप किया होगा अप्लिकेशन पे तो अपने अधार कार्ड पैंड कार्ड और एक सेलफी दियोगी अब उस सेलफी का वह गलत उपयोग करने की करने के लिए मिलेगी आपको डराने के लिए यह सब कुछ साजिश इनके दौरा की जाती है अब इससे बचना कैसे है वह आप समझिए स्टेप बाइस्टेप वीडियो को लाइक भी किजी और समझी हुई सबसे पहला स्टेप ये होगा कि फोन में से इस फड़ी अप्लिकेशन को अनिस्टॉल कर दें यानि की पुरी तरीके से डिलीट मार दें ठीक है जब ये application पूरी तरीके से आपके delete हो जाती है तो application को delete करने की बाद second step है कि आपको जो दो reference number आपने दिये थे उनको ये जानकारी दे दे कि उनके number पे किसी तरीके की call आपके बहाँद में जाती है तो उसका वो बिल्कुल भी reply नहीं करे और यहाँ पे बात करेंगे तीसरा और सबसे जो major step आपको उठाना पड़ेगा वो क्या है तो वो सबसे बड़ा और तीसरा major step ये है कि आपको अपना WhatsApp नमबर साथ ही साथ अपना contact नमबर बंद करना होगा 20 days के लिए 20 दिनों की ये करना बहुत ही important है अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो फिर ये जो fraud application है ये लगतार आपको harass करेंगी आपको परिशान करेंगी आपको तंग करेंगी और आप इससे कभी बाहर ही ने निकल पाएंगे अपना पैसा भी loss करेंगे तो ऐसा ना हो इसलिए इन सभी steps का पालंग करें अगर दिक्कत परिशानी आती है तो आप हमसे WhatsApp पर contact करें उमीद करता हूं वीडियो परसंद आई होगी तो वीडियो को करेंगे लाइक और चैनल पर नहीं है तो चैनल को करेंगे सबस्क्राइब मिलूंगा अगले वीडियो में बहुत ही जल्द जय हिंद जय भारत